नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर और उत्तर प्रदेश कांस्टेबल पुनः परीक्षा 2024 के जीके रिवीजन बैच भाग तीन में आप सभी का स्वागत है। एक बार ये वीडियो जरूर देखिए क्योंकि हमारा विश्वास है कि सारे हंड्रेड परसेंट प्रश्न आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जिन लोगों ने हमारे चैनल JP online education को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं आप आज का वीडियो। प्रश्न संख्या एक, सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाने के लिए गांधी जी को प्रेरणा किसके लेखन से आती है? Leo Tolstoy, Winston Churchill, Henry David Thoreau अथवा वेब मिलर। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी। गांधी जी को सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाने की प्रेरणा हेनरी डेविड थारो के लेखों से मिली थी। ऑप्शन सी प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या दो, मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा के रूप में प्रथम बार पुकारा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा अथवा सरोजिनी नायडू के द्वारा। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। प्रश्न संख्या तीन, उन्नीस सौ बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को कब गिरफ्तार किया गया था? तीस अप्रैल उन्नीस सौ बयालीस, सात अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस अथवा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरालीस। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा गांधी जी को नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को गिरफ्तार किया गया था। प्रश्न संख्या चार, चावल को पालिश करने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? एस्कॉर्बिक एसिड, कैल्सीफेरॉल, थायमीन अथवा टोकोफेरॉल। तो चावल को पालिश करने से vitamin B, vitamin B one या थायमीन जो है ये नष्ट हो जाता है। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित में से कौन दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ था? Webb Miller, Rabindranath Tagore, Lord Clive अथवा लियो टॉल्स्टॉय। तो दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ वेब मिलर थे। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या छह, मत्स्य महाजनपद की राजधानी का नाम क्या था? विदेह, गिरिब्रज, विराटनगर अथवा इंद्रप्रस्थ। तो बात करेंगे मत्स्य महाजनपद की राजधानी का, तो ये विराटनगर था। ऑप्शन सी प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या सात, मगध महाजनपद की राजधानी का नाम क्या था? विराटनगर, चंपा, इंद्रप्रस्थ, राजगृह अथवा गिरिव्रज। तो बात करेंगे मगध महाजनपद की राजधानी का, तो इसका नाम राजगृह अथवा गिरिव्रज था। ऑप्शन डी प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या आठ, भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान की गई थी? Lord Cornwallis, Lord Canning, Lord Irwin अथवा लॉर्ड, लॉर्ड माउंटबेटन। तो भारत का पहला बजट वायसराय लॉर्ड कैनिंग के शासन के दौरान सात अप्रैल अठारह सौ साठ को प्रस्तुत किया गया था। तो ऑप्शन बी प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या नौ, जनगणना एक्ट भारत में कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ उनचास अथवा उन्नीस सौ इक्यावन। तो बात करेंगे जनगणना एक्ट की, तो भारत में उन्नीस सौ अड़तालीस में लागू हुआ था। ऑप्शन ए प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा।
प्रश्न संख्या दस, महात्मा गांधी श्रृंखला के पचास रुपए की बैंक नोट का आधार रंग कैसा है? फ्लोरसेंट नीला, लेवेंडर, स्टोन ग्रे अथवा लाइट ऑरेंज। तो महात्मा गांधी श्रृंखला में पचास रुपए जो नोट होते हैं उसके पृष्ठभाग पर रथ के साथ हम्पी का चित्र है जो देश के सांस्कृतिक विरासत का चित्रण करता है और नोट का आधार रंग जो है वो है फ्लोरसेंट नीला। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या ग्यारह, भारतीय ओलंपिक संघ का गठन कब किया गया था? 1935 में, 1925 में, 1927 में अथवा 1928 में। तो बात करेंगे भारतीय ओलंपिक संघ गठन का, तो उन्नीस सौ सत्ताईस में किया गया था और जिसके संस्थापक अध्यक्ष सर दोराबजी टाटा थे और सचिव डॉक्टर ए जी नोहरन थे। तो option C is the right answer. प्रश्न संख्या बारह, संविधान सभा ने किस दिन भारत के राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था? 26 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस अथवा 26 नवंबर 1950। तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। प्रश्न संख्या तेरह, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में हुए धर्म संसद में भाग लेने वाले भारतीय आध्यात्मिक संत कौन थे? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी सहजानंद अथवा स्वामी रामानंद। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए स्वामी विवेकानंद। प्रश्न संख्या चौदह, भारत के उत्तर में तीन पर्वतीय क्षेत्रों का दक्षिणी भाग बाहरी हिमालय है जिसे कहा जाता है कंचनजंगा, शिवालिक रेंज, कैलाश रेंज अथवा ग्रेट हिमालय। तो बात करेंगे भारत के उत्तर में तीन पर्वतीय क्षेत्रों का जो दक्षिणी भाग बाहरी हिमालय है उसे शिवालिक रेंज बोलते हैं। ऑप्शन बी प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या पंद्रह, निम्नलिखित में से शिवाजी महाराज का गुरु कौन था? श्री नीलम संजीव, केवट राम, रामदास अथवा इनमें से कोई नहीं। तो शिवाजी महाराज के जो गुरु थे उनका नाम था ऑप्शन सी रामदास। प्रश्न संख्या सोलह, मुगल शासकों की दरबारी भाषा क्या थी? फारसी, अरबी, उर्दू अथवा इनमें से कोई नहीं। तो बात करेंगे मुगल शासकों की दरबारी भाषा की, तो ये तो फारसी थी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या सत्रह, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? तुगलक खां, बाबर, औरंगजेब अथवा इनमें से कोई नहीं। तो औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन सी प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या अठारह पे आते हैं, किस मुगल बादशाह ने तंबाकू के प्रयोग का निषेध किया था? औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर अथवा अकबर। तो तंबाकू के प्रयोग का निषेध जो है जहांगीर ने किया था। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। प्रश्न संख्या उन्नीस, नूरजहां किस मुगल शासक की पत्नी थी? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब अथवा बाबर। तो नूरजहां जो मुगल बादशाह जहांगीर की पत्नी थी और उसका मूल नाम जो था वो मेहरुन्निसा था। तो ऑप्शन जो है ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा। आज का अंतिम प्रश्न, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? 1580, 1576, 1543 अथवा 1556। तो बात करेंगे हल्दी घाटी के युद्ध की, तो ये 18 जून 1576 को हुआ था। ऑप्शन सी इधर, option B the right answer. तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे आज के भाग तीन के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।